Welcome dear students. आज हिस्ट्री का आखिरी आखिरी लेक्चर मैं लेके आया हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं लेके आया हूँ और ये रिवीजन हमारा जो सीरीज़ है, Revision Series का ये आखिरी लेक्चर है और जिनको फुल लेक्चर्स देखना है ऑलरेडी हमने वो अपलोड किया हुआ है, तो आप वो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो, डिटेल्ड जहाँ पे हम कह सकते हैं। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं। हाँ, कल हम हमने आपकी जो डिमांड पे स्टार्ट किया था एमसीक्यूज़ का टेस्ट यानी मॉक टेस्ट, और उसमें काफ़ी अच्छा स्कोर हमें देखने को मिल रहा है और कंसिस्टेंटली डिमांड हो रही कि आप जो अपना स्टैंडर्ड है उसको बढ़ा लीजिएगा। और जो एग्ज़ाम में इजी क्वेश्चंस लगे थे उनको इजी क्वेश्चंस लगे थे जिन्होंने हमारे जो लेक्चर्स है ऑलरेडी फॉलो किया है कंसिस्टेंटली, और उन्होंने मैक्सिमम बच्चों ने ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी या ट्वेंटी से सिक्सटीन से ऊपर किया है। तो एक अच्छी कोशिश सबकी। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं और पहले पढ़ लेते हैं आज की जी हाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। यहाँ पे last governor general of India यहाँ पे या, याद रख लीजिएगा, last governor general of India Lord Canning, और ये लॉर्ड कैनिंग बने फिर first viceroy of India. याद रख लीजिएगा, last governor general of India Lord Canning, और ये बने first viceroy of India, Lord Canning ही बने first viceroy of India. ये बने 1857 रिवोल्ट के बाद। जी हाँ, 1857 जब रिवोल्ट था तब तक गवर्नर जनरल का रूल चल रहा था। जब 1857 का रिवोल्ट हो गया, रिवोल्ट ऑफ 1857 जो कि लॉर्ड कैनिंग के दौरान ही होता है, तो उसके बाद यहाँ पे चेंजेस आती है और 1858 में एक एक्ट पास किया जाता है और उस एक्ट के दौरान गवर्नर जनरल को एडिशनल टाइटल दिया जाता है जिसे कहा जाता है वाइसराय। तो वो लॉर्ड कैनिंग पहले वाइसराय थे। जी हाँ, लॉर्ड मेयो या is the only viceroy, Lord Mayo is the only viceroy जिनको ऑफिस में मर्डर किया गया। जब ये ऑफिस में थे यानी ड्यूरिंग उसका टेन्योर चल रहा था तो वो उनको मर्डर किया गया, यानी उनका मर्डर किया गया। तो ओनली वाइसराय जो है वो जिनको मर्डर किया गया तो वो लॉर्ड मेयो है। Lord Ripon is called father of local self government in India. जी हाँ, Lord Ripon is called father of local self government in India. First official census in India in 1881 Lord Ripon के दौर में होता है। मैं काफ़ी तेज़ जाता हूँ क्योंकि हमारी जो कोशिश है कि फटाफट आपको कम समय में ज़्यादा नॉलेज होनी चाहिए हासिल, तो हमारी कोशिश यही है कि आपका समय भी यहाँ पे कम लगे और ज़्यादा नॉलेज आपके पास पहुँचे। तो first official census in 1881, 1881 में फैक्ट्री एक्ट भी पास पास होता है, याद रख लीजिएगा। First act act first factory act 1881 में पास होता है, लॉर्ड रिपन ही कर लेते हैं और लॉर्ड रिपन के दौरान ही ऑफिशियल जो फर्स्ट ऑफिशियल सेंसस है वो होता है। लॉर्ड रिपन को कहा जाता है father of local self government in India, याद रख ली, रख लीजिएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे ये आ रहा है formation of Indian National Congress in 1885 by A O Hume. जी हाँ, ए ओ ह्यूम ने इंडियन नेशनल कांग्रेस को बनाया, जी हाँ, 1885 में, और इसमें 72 डेलीगेट्स ने पार्टिसिपेट किया था जब पहला इसमें सेशन हुआ था, और पहला सेशन बॉम्बे में हुआ था। इसके पहले प्रेसिडेंट जो थे डब्ल्यू सी बैनर्जी थे। इसका जो सेशन था ये बॉम्बे में हुआ। आखिरी समय में जो वेन्यू था वो चेंज करना पड़ा था because of outbreak of cholera, जो कि इसका पहला जो सेशन होने वाला था पुणे में था, लेकिन आ, सेशन को चेंज किया गया, यानी जगह को चेंज किया गया और जगह जो है वो बॉम्बे को करार दिया गया। तो पहला जो सेशन है वो बॉम्बे में हुआ इंडियन नेशनल कांग्रेस का। उसके बाद लॉर्ड कर्जन का दौर आता है, यानी हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़ लेते हैं। उसके बाद लॉर्ड कर्जन का दौर हम पढ़ लेते हैं यहाँ पे। Lord Curzon appointed police commission, जी हाँ, और पुलिस कमीशन के हेड कौन थे? Andrew Fraser. Under under Andrew Fraser Lord Curzon appointed police commission. देखिएगा ये वो पॉइंट्स मैं यहाँ पे लाने की कोशिश कर रहा हूँ जो आपके जहन में आ, मतलब ना आपने कभी ध्यान नहीं दिया होगा, क्योंकि इसमें आपको हर कोई चीज़ इंपॉर्टेंटली पिक करना है, वरना यहाँ पे मैं इजीली ये भी ला सकता था जो फेमस है इसके दौर में, लॉर्ड कर्जन के दौर में एटीन हंड्रेड नाइनटीन ज़ीरो फाइव में, जी हाँ, पार्टीशन ऑफ बंगाल, लेकिन वो आपको मैक्सिमम लोगों को पता होगा और ऑलरेडी हमने पढ़ा है, लेकिन हमने यहाँ पे वो कोशिश किया है वो क्वेश्चन लाने की जो इंपॉर्टेंट है। Lord Curzon passed Indian coinage and paper currency act. First currency act या कॉइनेज एक्ट किसने पास किया था? लॉर्ड कर्जन ने। लॉर्ड मिंटो सेकंड, और इसके दौरान काफ़ी कुछ चेंजेस होती है, काफ़ी कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग होती है, ये मिसअंडरस्टैंडिंग होती है इंटरनेशनल कांग्रेस में, और इसे कहा जाता है सूरत स्प्लिट। ये सूरत स्प्लिट होता है 1907 में। ये सूरत स्प्लिट, जी हाँ, ये सूरत स्प्लिट इंपॉर्टेंट क्यों है? यहाँ पे जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के दो विंग्स थे बन जाते हैं moderates and extremists, moderates and extremists, जी हाँ, मॉडरेट्स एंड एक्सट्रीमिस्ट्स में ये डिवाइड होता है। उसके बाद Lord Hardinge second, transfer of capital from Calcutta to Delhi. जी हाँ, जब लॉर्ड हार्डिंग गवर्नर जनरल बन जाते हैं, ये सेकंड की बात है, फर्स्ट जब बने थे Lord Hardinge first governor general बने थे तब एंग्लो सिख वार हुई थी एट फोर्टीन सॉरी 1844 से लेके 1848 तक उनका आ, जो समय था, लॉर्ड हार्डिंग फर्स्ट का समय था 1844 से लेके 48 तक, और पहली जो सिख वार थी वो लॉर्ड हार्डिंग फर्स्ट के दौर में हुई थी। लेकिन लॉर्ड हार्डिंग सेकंड के दौर में यहाँ पे बात है इंपॉर्टेंट, ट्रांसफ़र ऑफ कैपिटल हुआ था। जब पहली बार जो दिल्ली कैपिटल बनी तो वो लॉर्ड हार्डिंग सेकंड के दौर में बनी। पहले कहाँ पे हुआ करती थी? कोलकाता में, तो अब दिल्ली में है, तब से दिल्ली में ही है। रौलैक्ट एक्ट, जी हाँ आपने पढ़ा है रौलैक्ट एक्ट के बारे में, 1919 में हुआ। उसके बाद जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ 1919 में। डांडी मार्च होता है 1930 में। ये इंपॉर्टेंट कुछ मूवमेंट चले, ये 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 मूवमेंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट चला 1930 का, Dandi march. First round table conference, जी हाँ फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जब हुआ तब कांग्रेस ने बाइकआउट किया था, लेकिन लॉर्ड इरविन उस वक्त गवर्नर जनरल थे। इंपॉर्टेंट यही है कि कांग्रेस ने बाइकआउट किया, याद रख लीजिएगा। फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो था वो लॉर्ड इरविन के दौर में हुआ था और कांग्रेस ने उस वक्त बाइकआउट किया। सेकंड और थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जब हुआ तब विलिंगटन जो थे वो लॉर्ड गवर्नर जनरल थे या वाइस राय थे। जी हाँ, लॉर्ड विलिंगटन जो थे वो वाइस राय थे और गवर्नर जनरल थे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पे ये चीज़ है कि वो कौन से शख्स थे जिन्होंने तीनों ही, जी हाँ तीनों ही राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस में भाग लिया था, हिस्सा लिया था, तो वो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। जी हाँ, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने ऑलरेडी इनमें भी जो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस था, second R C T, third R C T, इनमें हिस्सा लिया था। तो ओनली इंडियन है जिन्होंने तीनों के तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस अटेंड किए थे। क्रिप्स मिशन जो कि इंडिया में आता है 1942 में, 1942 में, इसके अगेंस्ट फिर एक मूवमेंट चल, चलता है जिसे कहा जाता है क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 में। जी हाँ, एट आठ अगस्त को स्टार्ट होता है ये क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन। लास्ट गवर्नर जनरल या viceroy of India in India is Lord Mountbatten. याद रख लीजिएगा, आखिरी गवर्नर जनरल जो या वाइस राय ऑफ ब्रिटिश थे इन इंडिया में लॉर्ड माउंटबेटन। और यहाँ पे एक और क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट, ध्यान दीजिएगा, पहले गवर्नर जनरल इंडिया के कौन थे? पहले गवर्नर जनरल इंडिया के जो थे वो, मतलब जब फ्री इंडिया था तो लॉर्ड माउंटबेटन बने, और पहले और आखिरी गवर्नर जनरल जो खाली इंडिया की ही थे, ही वाज फ्रॉम इंडिया, और वो थे सी आर राजागोपालाचारी, सी राजागोपालाचारी। ये इंपॉर्टेंट था। उसके बाद आगे बढ़ लेते हैं, कुछ सोशल रिफॉर्म्स मूवमेंट के बारे में पढ़ना इंपॉर्टेंट है। Brahmo Samaj was founded by Raja Ram Mohan Roy, और इनका सबसे बड़ा जो काम था abolition of sati, abolition of sati किया था राजा राम मोहन राय ने। ब्रह्मो समाज उन्होंने फाउंड किया था राजा राम मोहन राय ने, और ब्रह्मो समाज राजा राम मोहन राय ने फाउंड किया था। उसके बाद उन्होंने एबॉलिशन ऑफ सती में भी काफ़ी कुछ योगदान दिया और उसमें सफलता हासिल की। आर्य समाज, जी हाँ, Arya Samaj was founded by Swami Dayanand Saraswati. Very very important, always asked question, very important. Who founded Arya Samaj? Swami Dayanand Saraswati. इसका जो एक स्लोगन था, ये वाला स्लोगन पूछा जाता है कि go go back to Vedas India for Indians, या याद रख लीजिएगा go back to Vedas India for Indians, ये किसने दिया था? स्वामी आर्य समाज जिन्होंने फाउंड किया था, स्वामी दयानंद सरस्वती ने कहा था गो बैक टू वेदास और इंडिया फॉर इंडियंस। इसका मतलब क्या था यहाँ पे? गो बैक टू वेदास का मतलब ये था, जब यहाँ पे ब्रिटिशर्स इंडियंस को क्या कर रहे थे, हुकूमत कर रहे थे इंडियंस पे, तो उन्होंने कहा कि हमें जो है हमें पता होना चाहिए अपने हिस्ट्री के बारे में, हम अपनी हिस्ट्री के बारे में जान लेना चाहिए, क्योंकि हमें भी कैपेबिलिटी है, हमें भी एबिलिटी है कि हम भी हुकूमत कर सकते हैं। जो ब्रिटिशर्स ये समझते थे कि इंडियंस वेर इनकॉम्पिटेंट, जो कि उन्होंने कहा कि आप वेदास को पढ़ लो और उसके बाद आप इंडियन की, इंडिया की हिस्ट्री खुद जान जाओगे, ये इंडियंस को कहा उन्होंने। Young Bengal movement by Henry Louis Derozio, Young Bengal movement by Henry Louis Derozio. उसके बाद very important the Prarthana sorry the Prarthana Sabha by M G Ranade, Ranade जी हाँ, एम जी रानाडे ने प्रार्थना समा सभा स्टार्ट किया था, यानी शुरुआत की थी, इस्टेब्लिश किया था। देव समाज बाय शिव नारायण अग्निहोत्री, जी हाँ, शिव नारायण अग्निहोत्री ने देव समाज स्टार्ट किया था। अब हमारे जो टेलीग्राम चैनल है Dream High Academy J K S S B J K P S C में आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो फ्री नोट्स के लिए। उसके साथ साथ हमारा जो फेसबुक पेज है Dream High Academy, उसको भी आप लाइक कीजिएगा, वक्तन फ़वक्तन आपको वहाँ पे आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। आ, उसके बाद हम पढ़ लेते हैं देव समाज, जिसको फाउंड किया था यानी इस्टेब्लिश किया था शिव नारायण अग्निहोत्री ने। सत्या शोधक समाज ये फाउंड किया था ज्योतिबा फूले ने, जी हाँ, सत्या शोधक समाज बाय ज्योतिबा फूले, ये इंपॉर्टेंट है। हरिजन सेवक संघ ये इंपॉर्टेंट है इसलिए क्योंकि ये महात्मा गांधी ने इस्टेब्लिश किया यानी फाउंड किया था। अब ये हरिजन सेवक संघ का मतलब क्या है? एक मूवमेंट चल रहा था उस वक्त, ब्रिटिशर्स ने एक कंफ्यूजन डाला था, जो डिवाइड एंड रूल उनकी पॉलिसी थी, वहाँ पे उन्होंने कहा कि हम, उन्होंने माइनॉरिटीज़ को अलग करने की कोशिश की, यानी एक ऊंच नीच जो है वो यहाँ पे कर डिवाइड करने लगी हिस्ट्री। पहले उन्होंने मुस्लिम लीग और जो कांग्रेस को डिवाइड किया, मुस्लिम्स को अलग बनाया, हिंदूज़ को अलग किया, यह रूल करना चाहते थे। और यहाँ पे एक और उन्होंने फिर कन्फ्यूजन स्टार्ट किया, यानी एक कन्फ्यूजन डाला लोगों में कि आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो एक ना आप अपर कास्ट हो, ये लोअर कास्ट है, ये एक्चुअली ब्रिटिशर्स ने ही क्रिएट किया ये कन्फ्यूजन, और इसके लिए जो ऑलरेडी ये सोसाइटी में मौजूद था, लेकिन इसका फ़ायदा किसने उठाया? ब्रिटिशर्स ने। और गांधी जी ने इसके लिए एक सेवक संघ स्टार्ट की, हरिजन सेवक संघ, ये फाउंड किया। एक ये रिफॉर्म मूवमेंट था और इसका मतलब था कि टू रिमूव अनटचेबिलिटी। जी हाँ, टू रिमूव अनटचेबिलिटी, ये था हिस्ट्री के जो आखिरी लेक्चर था ये रिवीजन का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे इसमें। इसके साथ साथ टेलीग्राम चैनल पे भी आपको नोट्स मिलते हैं और आज आपको मिलेगा एक इम्पॉर्टेंट जो है आठ साढ़े आठ बजे लगभग हम अपलोड करेंगे एम सी क्यूज़ का जो मॉक टेस्ट सीरीज़ का दूसरा आ, आ, कह सकते हैं पार्ट हम आज आठ या साढ़े आठ बजे आपके सामने वो आएगा। तो thank you guys very much, thank you.